आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, हम पढ़ रहे थे आत्मकथांश, जिसका शीर्षक है आलो आंधारि, और इस आत्मकथा को बांग्ला भाषा में लिखा है बेबी हालदार जी ने, और इसका हिंदी में अनुवाद किया है प्रबोध कुमार जी ने। दोस्तों, हम इस आत्मकथांश के दो भागों को पढ़ चुके हैं। अब पढ़ेंगे इस आत्म इस आत्मकथांश का भाग नंबर तीन। इस आत्मकथांश के पिछले भाग में हमने जाना था कि लेखिका किराए के लिए दूसरा कमरा ढूंढ लेती है, जिसमें शौचालय की सुविधा उपलब्ध नहीं होती। उन्हें शौचालय के लिए बाहर जाना पड़ता है और वहाँ के जो लोग हैं लेखिका से तमाम तरह के सवाल करते हैं, क्योंकि लेखिका बिना पति के वहाँ अपने बच्चों का पालन पोषण कर रही होती है। इस पर लेखिका उन्हें भी अनसुना कर देती है। फिर हमने जाना कि घर के मालिक का लगाव जो है, जुड़ाव जो है लेखिका से अधिक हो जाता है और लेखिका को तातुश जो होते हैं वह अपनी बेटी समान मानने लग जाते हैं। उन्हें लेखिका की स्थिति पर दया आती है और वह लेखिका से कहते हैं कि वह उन्हें तातुश कहकर बुलाए और लेखिका उन्हें तातुश कहकर बुलाने लग जाती है। इस पर तातुश जो होते हैं वह बहुत खुश होते हैं। फिर हमने अंत में जाना था कि लेखिका से वह उनकी पढ़ाई लिखाई के बारे में पूछते हैं, जिस पर लेखिका बताती है कि उन्होंने छठी से सातवीं कक्षा तक की पढ़ाई की हुई है। पढ़ते हैं इस पाठ के भाग नंबर तीन को, जानेंगे कि आगे तातुश और लेखिका के बीच में क्या बातें होती है। अगले दिन मैं आई तो मुझे देख वह हंसने लगे। अगले दिन लेखिका जब काम पर आती है तो तातुश लेखिका को देखकर हंसने लग जाते हैं। वह वैसे भी उनके चेहरे पर सब समय हंसी रहती थी, देखकर लगता कि उनके मन में गुस्सा है ही नहीं। यहाँ तातुश के व्यक्तित्व के बारे में बताया हुआ है कि किस प्रकार वह एक हंसमुख व्यक्ति थे और उनके चेहरे पर हमेशा हंसी रहती थी। उन्हें देखकर ऐसा नहीं लगता था कि वह गुस्सा भी कभी होते होंगे। बोलते भी वह बहुत आहिस्ता आहिस्ता थे। यहाँ आहिस्ता का अर्थ होता है धीरे। अब वह धीरे धीरे ही बोला करते थे। उन्हें देख मुझे श्री रामकृष्ण याद आ जाते थे। मैं उनसे बातें करने लगती तो फिर वहां से उठने की मेरी इच्छा नहीं होती, और एक बार बातें शुरू हुई नहीं कि वह इधर उधर की ना जाने कितनी बातें मुझे बताने लगते। यहाँ लेखिका बताती है कि लेखिका और तातुश के बीच में कितनी घनिष्ठता आ जाती है। वह एक दूसरे से लंबे समय तक बातें किया करते थे। मैं तातुश के पास खड़ी यही सब सोच रही थी कि हठात वह बोले, अच्छा बेबी, तुम्हें किसी लेखक का नाम याद है?
अब तातुश के पास लेखिका खड़ी सोच ही रही थी कि तभी तातुश एकदम बोल पड़ते हैं और पूछते हैं लेखिका से कि, बेबी तुम्हें किसी लेखक का नाम याद है? लेखिका बताती है कि मैंने उनकी ओर देख हँसते हुए झट से कहा, हाँ, कई तो है, जैसे रविंद्रनाथ ठाकुर, काजी नजरुल इस्लाम, शरत चंद्र, सत्येंद्रनाथ दत्त, सुकुमार राय। अब जैसे ही जो तातुश है वह पूछते हैं लेखक के बारे में तो लेखिका बंगाल के प्रसिद्ध लेखकों के नाम बता देती है, जिसमें रविंद्रनाथ ठाकुर जी होते हैं, काजी नजरुल इस्लाम होते हैं, शरत चंद्र होते हैं, सत्येंद्रनाथ दत्त होते हैं और सुकुमार राय होते हैं। ये बंगाल के प्रसिद्ध लेखक हैं। मैंने इन लोगों के नाम लिए तो पता नहीं क्यों तातुश मेरे सिर पर हाथ रख मुझे आश्चर्य से ऐसे देखने लगे जैसे उन्हें विश्वास नहीं हो रहा हो। अब जैसे ही इन प्रसिद्ध लेखकों के नाम लेखिका लेती है तो तातुश को आश्चर्य होता है। तातुश को आश्चर्य इसलिए होता है कि लेखिका छठी से सातवीं तक ही पढ़ी हुई है और इतने महान कवियों के, महान लेखकों के नाम उसे किस प्रकार याद है अभी तक। कुछ क्षण बाद वह बोले, तुम्हें लिखने पढ़ने का शौक है? यहाँ क्षण का अर्थ होता है समय। कुछ समय बाद वह लेखिका से पूछते हैं कि तुम्हें लिखने पढ़ने का शौक है क्या? अब लेखिका बताती है कि मैंने कहा, शौक होने से भी क्या, लिखना पढ़ना तो अब होने से रहा। उन्होंने कहा, होगा क्यों नहीं, मुझी को देखो, अभी तक पढ़ता हूँ। तुम्हें क्या पता नहीं मैंने इतनी किताबें क्यों रख छोड़ी है? मैं पढ़ सकता हूँ तो तुम क्यों नहीं पढ़ सकती? उन्होंने फिर कहा, तुम जरा मेरे साथ ऊपर चलो। अब लेखिका से वह उसकी पढ़ाई के बारे में बोलते हैं कि तुम्हें आगे पढ़ना चाहिए, मैं अब तक पढ़ता हूँ तो तुम क्यों नहीं पढ़ सकती। और लेखिका को वह ऊपर वाले कमरे में ले जाते हैं जहाँ पर अलमारियाँ रखी हुई है और उन अलमारियों में ढेर सारी किताबें हैं। मुझे ऊपर ले जाकर उन्होंने अलमारी से एक किताब निकाली और कहा, बताओ तो यह क्या लिखा है। मैंने देखकर सोचा, पढ़ तो ठीक ही लूँगी। फिर सोचा, लेकिन गलती हो गई तो तो क्या? मैंने फिर सोचा, कह दूँगी मुझे पढ़ना लिखना एकदम नहीं आता। अब तातुश उस किताब को निकालकर लेखिका के हाथ में रखते हैं और लेखिका से कहते हैं कि पढ़ो, इस पर क्या लिखा है। लेखिका के मन में शंकाएँ उठती है कि मैं इस किताब को पढ़ तो लूँगी, लेकिन क्या वह गलत भी हो सकती है। तो उसके मन में कई तरह की शंकाएँ होती है और वह कहती है कि यदि मैं नहीं पढ़ पाई तो मैं साफ-साफ कह दूँगी कि मुझे पढ़ना लिखना एकदम नहीं आता है। तातुश मेरे मुंह की ओर देखे ही जा रहे थे। तातुश जो है लेखिका के मुंह की तरफ इसलिए देख रहे थे कि वह किताब पढ़कर उन्हें दिखाएगी।
उन्होंने कहा, पढ़ो ना, कुछ तो पढ़ो। मैंने तब बोल ही दिया, अमार मैं बेला, तस्लीमा नासरीन। अब उस किताब का जो शीर्षक था, उस किताब का शीर्षक था अमार मैं बेला, यानी बंगाल भाषा में वह किताब लिखी हुई थी। और इस किताब की लेखिका थी तस्लीमा नसरीन। तातुश बोले, तुम यही सोच रही थी ना कि कहीं गलती तो नहीं हो जाएगी? मैं हंसने लगी। अब जो लेखिका है वह मन में संकोच करते हुए धीरे धीरे उस किताब का नाम सही सही पढ़ देती है। इस पर तातुश लेखिका से बोलते हैं कि तुम यही सोच रही थी ना मन में कि कहीं पढ़ने में गलती तो नहीं हो जाएगी। जब यह तातुश बोलते हैं इस बात को तो लेखिका हंसने लग जाती है। फिर तातुश आगे बोलते हैं, वह बोले, यह किताब तुम ले जाओ, घर पर समय मिले तो पढ़ना। अब तातुश जो है लेखिका से बोलते हैं कि तुम इस किताब को अपने घर ले जाओ और जब तुम्हें समय मिले तो इस किताब को पढ़ लेना। मैं किताब लेकर घर चली आई और रोज़ उसमें से एक एक दो दो पेज कर पढ़ने लगी। अब उस किताब को लेखिका अपने घर ले आती है और रोज़ एक एक दो दो पेज पढ़ने लग जाती है उस किताब में से। मैं किताब लेकर पढ़ने बैठती तो आसपास के लोग देखकर आपस में ना जाने क्या बातें करते। अब लेखिका को पढ़ते देखकर लेखिका के समाज के लोग तरह तरह की बातें बनाने लग जाते थे। मैं उनकी बातें अनसुना कर देती। किताब पढ़ने में पहले मुझे थोड़ी दिक्कत होती थी, लेकिन धीरे धीरे वह दूर होने लगी। अब लेखिका छठी सातवीं तक ही पढ़ी थी, इसलिए शुरुआत में उन्हें पढ़ने में दिक्कत हो रही थी, लेकिन धीरे धीरे वह दिक्कत भी दूर होने लगी थी। किताब पढ़ना मुझे बहुत अच्छा लगता। अब लेखिका को उस किताब को पढ़ने में आनंद आ रहा था, बहुत अच्छी लग रही थी वह किताब, और जो समाज के लोग हैं वह तरह तरह की बातें बना रहे थे। इस पर लेखिका जो है उन सभी बातों को अनसुना करके अपनी किताब पर ध्यान लग, लगाने लग जाती है। कुछ दिनों बाद तातुश ने एक दिन पूछा, तुम जो किताब ले गई थी उसे ठीक से पढ़ तो रही हो? मैंने कहा, मैंने हाँ कहा। तो वह बोले, मैं तुम्हें एक चीज दे रहा हूँ, तुम उसका इस्तेमाल करना। अब एक दिन क्या होता है, तातुश पूछते हैं लेखिका से कि मैंने जिस किताब को तुम्हें दिया था तुम उस किताब को ठीक प्रकार से पढ़ तो रही हो? इस पर लेखिका कहती है, हाँ मैं उस किताब को ठीक से पढ़ रही हूँ। अब लेखिका से वह कहते हैं, ठीक है, मैं तुम्हें एक चीज़ देता हूँ, तुम उसका इस्तेमाल करना, प्रयोग करना। अब वह चीज़ क्या होती है, आइए जानें। समझना कि।
वह भी मेरा ही एक काम है। मैंने पूछा, कौन सी चीज़? तातुश ने अपनी लिखने की एक टेबल के ड्रॉर से एक पेन और कॉपी निकाली और बोले, इस कॉपी में तुम लिखना। अब वह जो चीज़ होती है, वह चीज़ क्या होती है? वह होती है कॉपी। और कॉपी को देते हुए, नोटबुक को देते हुए वह लेखिका से कहते हैं कि इस इस नोटबुक में तुम लिखना। लिखने को तो तुम अपनी जीवन कहानी भी लिख सकती हो। होश संभालने के बाद से अब तक की जितनी भी बातें तुम्हें याद आए, सब इस कॉपी में रोज थोड़ा थोड़ा लिखना। वह उस नोटबुक को देते हुए कहते हैं कि तुम इस कॉपी में अपनी ज़िंदगी के बारे में लिखना जब से तुमने होश संभाला है, जब से तुम जागरूक हुई हो। पेन और कॉपी हाथ में लिए मैं सोचने लगी कि इसका तो कोई ठिकाना नहीं कि जो लिखूँगी वह कितना गलत या सही होगा। तातुश ने पूछा, क्यों, क्या हुआ? क्या सोचने लगी? मैं चौंक पड़ी। अब लेखिका जो है अपने हाथ में वह कॉपी ले लेती है और उस पेन को ले लेती है और तमाम तरह की बातें अपने मन में वह सोचने लग जाती है। फिर बोली, सोच रही थी कि लिख सकूँगी या नहीं? वह बोले, ज़रूर लिख सकोगी। लिख क्यों नहीं सकोगी? जैसे बने वैसे लिखना। अब वह तातुश से बोलती है कि पता नहीं मैं लिख पाऊँगी या नहीं। इस पर तातुश कहते हैं कि तुम ज़रूर लिख पाओगी, जो तुम्हारे मन में आए वैसे लिख देना। पेन और कॉपी ले मैं घर गई और उसी दिन से दो एक पेज रोज लिखने लगी। अब उस पेन कॉपी में लेखिका रोज एक एक पेज लिखने लग जाती है। लिखती और वह किताब भी पढ़ती। अब लेखिका ने लिखना और पढ़ना साथ साथ शुरू कर दिया था। सवेरे काम पर आती तो तातुश पूछते कि कुछ लिखा या नहीं, और यदि मैं हाँ कहती तो वह बहुत खुश होते और कहते, तुम यदि रोज लिखोगी तो मैं तुम्हें और भी प्यार करूँगा। किसी किसी दिन लिखते पढ़ते इतनी रात हो जाती कि तब तक आसपास के लोग एक नींद सो भी चुके होते। अब यहाँ लेखिका के पढ़ने की इच्छा के बारे में बताया हुआ है कि लेखिका पढ़ना लिखना चाहती है और पढ़ने के प्रति वह कितनी जागरूक है। वह दिन भर मेहनत करती है और रात रात भर वह उस किताब को पढ़ती है और लिखा करती है। अब वह रात, आधी रात तक अपनी किताबें पढ़ा करती थी, तब तक मोहल्ले के लोगों की आधी नींद भी पूरी हो जाती थी। नींद टूटने पर वह देखते कि मैं जगी हुई हूँ तो सवेरे कोई ना कोई पूछ बैठता, बताओ तो तुम इतना क्या लिखती पढ़ती रहती हो? अब लेखिका को पढ़ते लिखते देखकर मोहल्ले के लोग जो होते हैं वह पूछते हैं लेखिका से कि तुम इतनी रात में क्या लिखती हो, क्या पढ़ती हो? अब लेखिका उनसे क्या कहती है, आइए जाने। मैं कहती हूँ, कुछ भी तो नहीं, मुझे उन लोगों की बातें अच्छी नहीं लगती थी और फिर वहाँ कुछ अन्य असुविधाएँ भी।
थी, जिनके कारण मैं अपना वह भाड़े का घर छोड़ना चाहती थी। अब लेखिका उन सभी लोगों की बातों को अनसुना कर देती थी, उन सभी लोगों की बातें उसे अच्छी नहीं लगती थी। और लेखिका बताती है कि उस भाड़े के घर में भी उसे कई तरह की असुविधाएँ झेलनी पड़ती है और लेखिका चाहती थी कि उस भाड़े भाड़े के घर को, उस किराए के घर को भी वह छोड़ दे। सब समय मैं यही सोचा करती कि अच्छी जगह कहाँ मिल सकती है। वहाँ पानी की असुविधा थी, वहाँ बाथरूम की असुविधा भी थी। चारों घरों में बीच, चारों घरों के बीच बाथरूम एक ही था। लेखिका बताती है कि उस उस भाड़े के घर में किस तरह की परेशानियाँ उसे झेलनी पड़ रही थी। वहाँ पानी की असुविधा थी, वहाँ बाथरूम की असुविधा थी और चार घरों के लिए सिर्फ़ एक ही बाथरूम वहाँ पर उपलब्ध था। सवेरे कोई पेशाब के लिए जा, उसमें घुसता तो दूसरा उसमें घुसने के लिए बाहर खड़ा रहता। टट्टी के लिए बाहर जाना पड़ता था, लेकिन वहाँ भी चैन से कोई टट्टी नहीं कर सकता था, क्योंकि सुअर पीछे से आकर तंग करना शुरू कर देते। अब यहाँ पर झुग्गी झोपड़ी वालों के जीवन के बारे में लेखिका बताती है कि किस प्रकार की परेशानियाँ उन्हें झेलनी पड़ती है। उन्हें शौचालय के लिए परेशान होना पड़ता है और सुबेरे के वक्त जब वह टट्टी करने जाते थे तो वह ठीक प्रकार से शौचालय नहीं कर पाते थे। वहाँ एक तो खुले में शौचालय करना पड़ता था औरतों को और वहाँ के जो सुअर है, जानवर है, वह उन्हें ठीक प्रकार से शौचालय करने भी नहीं देते थे। यहाँ लेखिका उन ज़िंदगी के बारे में बता रहे हैं जो झुग्गी झोपड़ियों में लोग बिताते हैं। लड़के लड़कियाँ, बड़े बूढ़े सभी हाथ में पानी की बोतल ले टट्टी के लिए बाहर जाते। अब वह वहाँ बोतल संभाले या सुअर भगाए। अब लेखिका बताती है कि कोई बड़ा हो या बच्चा हो, सभी लोग अपने हाथ में बोतल लेकर शौचालय के लिए बाहर जाते थे। अब लेखिका बताती है कि वह ठीक प्रकार से शौचालय करे या सुअरों को भगाए। मुझे तो यह देख सुनकर बहुत खराब लगता। लड़कियों के, लड़कियों को हाथ में बोतल लिए जाते मैंने इसके पहले कभी नहीं देखा था। तातुश ने मुझसे पहले ही पूछा था, तुम जहाँ रहती हो, वहाँ कोई बाथरूम बाथरूम है कि नहीं? अब लेखिका को यह सब बहुत खराब लगता था कि शौचालय करने के लिए उन्हें बाहर जाना पड़े। अब लेखिका बताती है कि तातुश ने उनसे पहले ही पूछा था कि जिस भाड़े के घर में वह रह रही है, वहाँ शौचालय की सुविधा उपलब्ध है या नहीं। ऊपर एक बाथरूम है, तुम चाहो तो वहीं से नहा धोकर निपट कर जा सकती हो। उस दिन से मैं वहीं सब सब करने के बाद घर जाती। किसी किसी दिन घर पहुँचने में देर हो जाती तो मकान मालिक की स्त्री पूछने चली आती कि इतनी देर क्यों हुई। अब लेखिका बताती है कि मैं तातुष के घर पर ही बाथरूम यानी शौचालय का काम पूरा निपटाकर नहा धोकर वहाँ से आया करती थी और कभी-कभी मुझे इन सभी कार्यों में देर हो जाती थी तो घर की जो मकान मालकिन है वह मुझे टोका करती थी और पूछ पूछती थी कि मुझे इतनी देर कहाँ हो, हो जाती है। कभी-कभी वह यह भी जानना चाहती कि मैं कहाँ गई थी। उसकी बात सुन मुझे बहुत गुस्सा आता। मैं सोचती यह भी कोई बात हुई कि मैं सारा दिन काम पर रहूँ और लौटूं तो बेमतलब की बातें सुनने को मिले। अब लेखिका यहाँ बताती है कि जो मकान मालकिन थी उसे लेखिका पर शक हो रहा था। अब वह सोचती थी कि लेखिका कोई गलत काम करती है और इस पर लेखिका को बहुत गुस्सा आता है और वह समझती है कि मैं पूरा दिन काम करूँ, मेहनत करूँ और इनके सवालों का मैं जवाब दूँ। और लेखिका को इन सभी बातों पर बहुत गुस्सा आता था और उसे बेमतलब की बातें सुननी पड़ती थी। लेखिका आगे कहती है कि मैं क्या किसी की बांदी हूँ कि वह सब सुनना ही पड़ेगा। यहाँ बांदी का अर्थ है बंदी। अब वह कहती है कि मैं यहाँ किसी की बंदी हूँ जो मुझे बंधन में रखा जा रहा है और मुझे सबकी सुनना, सबकी सुननी पड़ रही है। घर का भाड़ा देने में तो मैं नागा नहीं करती। यहाँ नागा का अर्थ होता है मना। वह कहती है कि घर का भाड़ा मैं ठीक प्रकार से देती हूँ, घर का किराया देने में मैं मना नहीं करती, फिर भी इन लोगों की बातें मुझे सुननी पड़ती है। तो फिर मेरे कहीं जाने से इन लोगों को इतना दर्द क्यों होता है? और मैं जाती भी कब कब थी, समय ही कहाँ था मेरे पास। काम करके लौटती तो लिखने पढ़ने बैठ जाती। यहाँ लेखिका बताती है कि एक स्त्री को स्वतंत्रता नहीं मिलती है, वह स्वयं रोजगार करती है, अपने बच्चों का पालन पोषण करती है और अपने पैरों पर वह स्वयं खड़ी है। इसके बावजूद जो समाज है उसे स्वतंत्र रूप से देखना नहीं चाहता है। वह नहीं चाहता है कि स्त्री घर से बाहर निकले और अपने पैरों पर खड़ी हो और अपने बच्चों का पालन पोषण करे। लेखिका बताती है कि मैं कभी-कभी घर से बाहर ही जाती थी और मेरे पास तो समय ही नहीं होता था कि मैं घर से बाहर निकलूं। काम करके लौटती तो मैं लिखने पढ़ने बैठ जाती और इसमें भी मुझे इन सभी लोगों की बातें सुनने को मिलती। कभी-कभी सविता से ज़रूर मिल आती। वह मेरी एक पुरानी कोठी की सहेली थी। लेखिका बताती है सविता के बारे में। सविता उनकी पुरानी सहेली थी। वह पुरानी कोठी में काम करती थी और वहीं उनकी दोस्ती हो गई थी उससे। उसके यहाँ से लौटने में कभी देर हो जाती तो सभी मुझे ऐसे देखते जैसे मैं कोई अपराध कर आ रही हूँ। बाजार हाट करने भी जाना होता तो वह बूढ़ी मकान मालिक की स्त्री कहती, कहाँ जाती है रोज रोज, तेरा स्वामी।
है नहीं, तू तो अकेली ही है, तुझे इतना घूमने घामने की क्या दरकार। यहाँ दरकार का अर्थ होता है ज़रूरत। अब लेखिका को इस नज़रों से देखा जाता था कि जैसे वह कोई अपराधी हो, वह देरी हो, जब वह देर से आती थी अपने कमरे पर तो मकान मालिक की जो स्त्री है वह कई तरह के सवाल किया करती थी। उनमें यह सवाल होते थे कि कहाँ जाती है वह रोज रोज, उसका तो पति है नहीं, फिर भी कहाँ अकेली घूमती रहती है और घूमने की ज़रूरत ही क्या है। मैं सोचती, मेरा स्वामी मेरे साथ नहीं है तो क्या मैं कहीं घूम फिर भी नहीं सकती, और फिर उसका साथ में रहना भी तो ना रहने जैसा है। उसके साथ रहकर भी क्या मुझे शांति मिली? उसके होते हुए भी पाड़े के लोगों की क्या क्या बातें मैंने नहीं सुनी। जब उसी ने उन बातों को लेकर उनसे कभी कुछ नहीं कहा तो मैं आंखें मुंद बंद आंखें मुंह बंद किए चुप ना रह जाती तो क्या करती। यहाँ पाड़े का अर्थ होता है मोहल्ला। लेखिका बताती है कि मेरा स्वामी मेरे साथ नहीं रहता तो क्या मैं क्या कहीं घूम फिर भी नहीं सकती, और जब मैं उसके साथ रहती थी तब भी गली मोहल्ले के लोग जो है वह तरह तरह की बातें किया करते थे, और इस पर जो मेरा स्वामी है, मेरा पति है, वह उनका जवाब नहीं देता था। जब वह भी जवाब नहीं देता तो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है कि मैं भी उनका जवाब दूं गली मोहल्ले वालों का। मैं भी क्या आंख मुंह बंद करके चुप रहकर अपनी ज़िंदगी नहीं जी सकती। लेकिन समाज के लोग जो है वह बिना पति के स्त्री को इस रूप में देखते हैं कि जैसे वह कोई अपराधी हो। यानी इस तरह की जो तमाम तरह की परेशानी है, कठिनाइयां हैं, वह लेखिका को झेलनी पड़ रही थी अपने जीवन में। लेखिका आगे बताती हैं कि जब मेरे स्वामी के सामने वहाँ के लोगों के मुंह बंद नहीं होते थे तो यहाँ तो बच्चों को लेकर मैं अकेली थी, यहाँ तो वैसी बातें और भी सुननी पड़ती। लेखिका बताती है कि जब मैं अपने पति के साथ रहती थी तब भी मुझे कई तरह के सवालों का सामना करना पड़ता था, गली मोहल्ले वालों का कई तरह की बातें मेरे लिए बनती थी। तो अब तो मैं पति को छोड़कर रह रही हूँ अपने बच्चों के साथ, तो अब तो उससे ज़्यादा मुझे बातें सुनने को मिल रही है। मैं काम पर आती जाती तो आसपास के लोग एक दूसरे को बताते कि इस लड़की का स्वामी यानी पति यहाँ नहीं रहता है, यह अकेली ही भाड़े के घर में बच्चों के साथ रहती है। दूसरे लोग यह सुनकर मुझसे छेड़खानी करना चाहते। लेखिका बताती है कि उनके साथ छेड़खानी भी हुआ करती थी, लोग उन्हें छेड़ा करते थे।
वह मुझसे बातें करने की चेष्टा करते, चेष्टा का अर्थ होता है प्रयास। लोग उनसे बातें करने का प्रयास करते और पानी पीने के बहाने मेरे घर आ जाते। और जो मोहल्ले के लोग हैं उनमें से कुछ लोग लोफर भी हुआ करते थे। लेखिका को लेकर उनके मन में गलत भावनाएँ थी, गलत नज़र से लेखिका को देखते थे और पानी पीने के बहाने वे लेखिका के कमरे में घुस जाते थे। मैं अपने लड़के से उन्हें पानी पिलाने को कह कोई बहाना बनाकर बाहर निकल आती। इसी तरह मैं जब बच्चों के साथ कहीं जा रही होती तो लोग ज़बरदस्ती ना जाने कितनी तरह की बातें करते, कितनी सीटियाँ मारते, कितने ताने मारते, लेकिन मुझ पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ लेखिका बताती है कि स्त्री स्वतंत्र होना चाहती है, लेकिन जो समाज के लोग हैं वह उसे दबाना चाहते हैं, उसे एक ही नज़र से देखते हैं कि वह घर में रहे और यह बिना पति की जो औरत है उसे स्वतंत्रता नहीं मिलनी चाहिए। उस पर गंद समाज के लोगों की गंदी नज़र हुआ करती थी, छेड़खानी वह करते थे, सीटियाँ मारते थे और ताने मारते थे, लेकिन इन सभी बातों का लेखिका पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, कोई असर नहीं होता था। लेखिका कहती हैं कि मैं उनसे बचकर निकल जाती। तातुश के यहाँ जब पहुँचती और वह बताते कि उनके किसी बंधु ने उनसे फिर मेरे पढ़ाई लिखाई के बारे में पूछा है, तो खुशी में मैं वह सब भूल जाती जो रास्ते में मेरे साथ घटता। लेखिका बताती है कि मैं जब तातुश के यहाँ जाती, तातुश के जब तातुश से मिलती तो तातुश बताते मेरी पढ़ाई लिखाई के बारे में पूछते तो मुझे बहुत खुशी मिलती थी और मैं सब भूल जाती थी जो मेरे साथ रास्ते में घटित होता था। तातुश के कुछ बंधु कोलकाता और दिल्ली में थे। यहाँ बंधु का अर्थ होता है दोस्त। तातुश के जो दोस्त है वह कोलकाता में भी रहते थे और दिल्ली में भी रहते थे, जिन्हें वह मेरे पढ़ने लिखने के बारे में बताते रहते थे। तातुश जो है अपने दोस्तों को लेखिका के लेखिका के पढ़ाई लिखाई के बारे में बताया करते थे। वह लोग भी चिट्ठियाँ लिखकर या फ़ोन पर तातुश से मेरे संबंध में जब तब पूछते रहते थे। लेखिका बताती है कि तातुश के जो दोस्त है, बंधु है, वह लेखिका के बारे में चिट्ठियाँ लिखते थे, फ़ोन करते थे और लेखिका के बारे में वह पूछा करते थे। एक दिन मैं घर में बैठी अपने बच्चों से बातें कर रही थी कि तभी मकान मालिक का बड़ा लड़का आकर दरवाजे पर खड़ा हो गया। मैंने उससे बैठने को कहा, बस वह बैठा तो उठने का नाम ही ना ले।
उसने बातें चालू की तो लगा वह कभी खत्म नहीं होंगी। उसकी बातें ऐसी थी कि जवाब देने में मुझे शर्म आ रही थी। अब मकान मालिक का जो लड़का है वह लेखिका से गंदी गंदी बातें कर रहा था और लेखिका को उन बातों का जवाब देने में बहुत शर्म आ रही थी। मैं उससे वहाँ से चले जाने को भी नहीं कह पा रही थी और स्वयं भी बाहर नहीं जा सकती थी, क्योंकि वह दरवाजे पर ऐसे बैठा था कि उसकी बगल से निकल, निकला नहीं जा सकता था। लेखिका को मकान मालिक के लड़के की जो बातें हैं वह अच्छी नहीं लग रही थी, पसंद नहीं आ रही थी, क्योंकि मकान मालिक का लड़का जो है वह लेखिका पर गंदी नज़रें गड़ाए बैठा था। लेकिन लेखिका ना उसे बाहर जाने को कह सकती थी और ना ही खुद बाहर जा सकती थी, क्योंकि वह कमरे के दरवाजे पर इस कदर बैठा था कि ना ही उधर से कोई अंदर आ सके और ना ही वहाँ से कोई बाहर जा सके। मैं समझ रही थी कि वह क्या कहना चाह रहा है। लेखिका जो है मकान मालिक के लड़के की गलत नीयत को भाप चुकी थी कि वह क्या चाहता है मुझसे। ऐसे में उसकी बातों को मैं अनसुना ना करती तो क्या करती। मैंने सोचा अब मेरा, मेरा भला इसी में है कि इस घर को भी जल्दी से जल्दी छोड़ दूँ। अब लेखिका उसकी भी बातों को अनसुना कर देती है और पहचान जाती है कि इसकी नीयत मेरे लिए खराब हो रही है और लेखिका अपने मन में सोचने लग जाती है कि अब तो मुझे यह घर भी छोड़ना पड़ेगा। यानी कितनी तरह की परेशानियाँ लेखिका के लिए समाज उत्पन्न करता है, जिससे लेखिका को अपने जीवन में संघर्षों का सामना करना पड़ रहा है। उसकी बातों से यह साफ हो गया कि मैं यदि उसके कहने पर चलूंगी तब तो उस घर में रह सकूंगी, नहीं तो नहीं। यानी लेखिका पर वह गंदी नजरें लगाए बैठा था और वह लेखिका से कह रहा था, यदि तुम मेरी बातों में आओगी तो तुम तभी इसी घर में रह सकती हो, यदि तुम मेरी बातों में नहीं आई तो तुम्हें इस घर को खाली करना पड़ेगा। मैंने सोचा यह क्या इतना सहज है, घर में कोई मर्द नहीं है तो क्या इसी से मुझे हर किसी की कोई भी बात माननी होगी। मैं कल ही कहीं और घर ढूंढ लूंगी। लेखिका बताती है कि यह कोई इतना सरल काम है कि घर में कोई मर्द नहीं है, मेरा पति नहीं है, तो क्या हर कोई मुझसे किसी भी तरह की बातें कर लेगा, मुझसे किसी भी तरह की बातें मनवा लेगा। मैंने सोच लिया है, मैं कल ही कहीं और घर ढूंढ लूंगी अपने बच्चों के लिए और अपने लिए। अब लेखिका यह निर्णय लेती है कि मैं अब यहाँ से निकल जाऊंगी। अब क्या लेखिका सफल हो पाएगी नया घर ढूंढने में या फिर नहीं, यह देखेंगे हम इस पाठ के अगले भाग में। तो दोस्तों यह था इस पाठ का भाग नंबर तीन। इस पाठ के अगले भाग को देखेंगे हम अपनी अगली वीडियो में, जानेंगे कि लेखिका के साथ आगे क्या-क्या घटनाएं होती है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।